हाय फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। <clears throat> हम पहले आपको प्रकाश वर्ष इंग्लिश में बता चुके थे, आज हम आपको प्रकाश वर्ष हिंदी में बताएंगे ताकि ना इंग्लिश के विद्यार्थी को दिक्कत हो ना हिंदी वाले विद्यार्थी को दिक्कत हो। तो आइए हम लोग जानते हैं कि प्रकाश वर्ष कहते किसको है। तो प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को क्या कहते हैं? प्रकाश वर्ष कहते हैं। फिर से मैं बोल रहा हूं कि प्रकाश जो एक साल में जितनी दूरी तय करता है उसको प्रकाश वर्ष कहते हैं। इसको हम लोग कह सकते हैं प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को, दूरी को, को प्रकाश वर्ष कहते हैं। अतः हम लोग क्या कह सकते हैं कि प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। तो ये क्वेश्चन भी आता है कि प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है। तो प्रकाश, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। तो एक प्रकाश वर्ष इक्वल टू क्या हो जाएगा? एक प्रकाश वर्ष इक्वल टू होता है nine point four six into nine point four six into ten पे पावर फिफ्टीन मीटर। Nine point four six into ten पे पावर फिफ्टीन मीटर। फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूं कि एक प्रकाश वर्ष, एक प्रकाश वर्ष इक्वल टू होता है nine point four six into ten पे पावर फिफ्टीन मीटर। Thank you. इसके बाद क्या है <clears throat> कि आपको एक इजी मेथड भी बता रहे हैं कि कैसे आपको याद करना है। एक प्रकाश वर्ष जो बाद में आपको पूछेगा तो हो सकता है याद आप भूल जाएं, और बीपीएससी में भी एक दो बार ये पूछ चुका है। तो इसको याद कीजिएगा कि <clears throat> एक माँ थी जिसका नौ वर्ष का बच्चा था। एक माँ थी जो कि 46 ईयर की थी या उसका नौ वर्ष का बच्चा था, और हर पंद्रह मिनट पे, हर पंद्रह मिनट में वो बच्चे को डांटती थी। एक माँ थी जिसका एज 46 था, नौ वर्ष का उसका बच्चा था और हर पंद्रह मिनट के बाद उसको डांटती थी। तो एक प्रकाश वर्ष इक्वल टू क्या हो जाएगा? इजी हो गया कि नहीं? एक प्रकाश वर्ष इक्वल टू 9.46 तो फोर सिक्स क्या मदर का एज, तो फोर सिक्स एक प्रकाश वर्ष इक्वल टू हो जाएगा nine point four six into ten पे पावर फिफ्टीन मीटर। माँ का उम्र 46 था, बच्चे का उम्र 9 बरस था और 15 मिनट में बार बार वो बच्चे को डांटती थी। इस प्रकार से आपको एक वर्ष समझ में भी आ गया और ट्रिक भी पता चल गया कि एक prakash varsh equal to nine point four six कैसे होता है। Thank you friend.